Bandichhod दयाल जी तुम लग हमारी दौड़, जैसे काग जहाज का सूजत और न ठोर कबीरा, सूजत और न ठोर। आज संत शिरोमणि सतगुरु Bandichhod सतपुरुष परमात्मा कबीर साहब महाराज का अवतरण दिवस है। ऐसे Bandichhod के चरणों में हम कोटि कोटि वंदन करते हैं। यह हिंदुस्तान की ही पावन धरा है जहाँ पर डाकू ऋषि बने, सम्राट भिक्षुक बने, चारवाहा सम्राट बन गए, या नारियां योद्धा बनी, बालक तपस्वी बने। यहाँ के वृद्धों ने अपनी मृत्यु स्वयं चुनी, पतिव्रता स्त्रियों ने यमराज से अपने प्राण छीन कर ले आई। जहाँ पशु पक्षी वृक्ष नदियाँ पूजे जाते हैं, जहाँ मृतकों को भी जल प्रदान किया जाता है, जहाँ धर्म के नाम पर अपने प्राण तक न्योछावर कर दिए जाते हैं। इस धरा पर देवता भी जन्म लेने के लिए लालायित रहते हैं। ये वही धरा है जहाँ नारायण भी नर अवतार लेकर अपनी लीला करते हैं। परमात्मा भी स्वयं अपने धाम से उतरकर किसी न किसी माँ की गोद में खेलकर लोरियां सुनते हैं। ये वही धरा है जो बिना ना बिना माँ के गर्भ से सतलोक से उतरकर सदगुरु Bandichhod कबीर साहब महाराज पुष्प पर अवतरित होते हैं। ये है वो भारत की भूमि जिसमें हम रह रहे हैं। सदगुरु कबीर साहब कहाँ से उतरे? गगन मंडल से उतरे सदगुरु पुरुष कबीर, जल माही पोढ़न बहे सब पीरन के पीर। आकाश से उतरे थे सदगुरु ज्योति स्वरूप, पुष्प पर बालक के रूप में अवतरित हुए और निरुनिमा जिनकी पूर्व जन्मों की बहुत बड़ी तपस्या साधना भक्ति थी, उनकी गोद में आए सतपुरुष परमात्मा। इस धरती पर क्यों आए थे? गरीब सेवक होकर उतरे इस पृथ्वी के माही, जीव उदाहरण जगत गुरु बार बार बलि जाई। Garibdas महाराज कहते हैं सदगुरु आपके चरणों की बार बार बलिहारी जाते हैं, जो चारों युगों में सेवक होकर यानी दूसरे की सेवा के लिए और जीवों का उद्धार करने के लिए इस धरती पर अवतरित होते हैं। और ऐसे सदगुरु के नाम में ताकत है जिनका नाम लेने से भी बंधन छूट जाते हैं, जहां यमराज भी अटैक नहीं करता, हाथ नहीं लगाता उनके हंस को, क्योंकि Garibdas महाराज ने अपनी वाणी में प्रमाणित किया है, गरीब दर्द बंद दरवेश है सतगुरु पुरुष Kabir, नाम लिए बंद छूट है, टूटे जम जंजीर। आपने कहीं पर जा रहे हो रोड पर और छोटी गलती होगी, ऑफिसर आगे बीच में आपको गाड़ी को पकड़ लिया गया और मान लिया किसी आपके बड़े मंत्री से जानकार है, आप उसका नाम ले देते हैं तो कहेंगे छोड़ो छोड़ो जाने दे उसको। जब यहाँ इतनी जानकारी से आप छूट जाते हैं, अरे सतगुरु Bandichhod का नाम लेने से तो सतगुरु कहते हैं टूटे जम जंजीर, नाम लिए बंद छूट है, जिनका नाम लेने मात्र से बंधन छूट जाते हैं। ऐसे सदगुरु जिन्होंने इस धरती पर आकर नाम का, भक्ति का, ज्ञान का प्रचार किया, संतों की मंडली लेकर पूरे भारतवर्ष की धरती पर घूमे। और भारत इतना छोटा नहीं था, अफगानिस्तान, तुर्किस्तान, जितने भी ये देश है ना, अरबी, ये सारे के सारे हमारे हिंदुस्तान का हिस्सा था। इसलिए तो जो बलक बुखारा ये इधर जितने देश हैं ये भी सब हमारे देश का हिस्सा था, ये तो बाद में टुकड़े हो गए। सदगुरु सब धरती पर घूमे हुए हैं। एक बार अपनी संत मंडली के साथ भ्रमण करते हुए मथुरा वृंदावन की तरफ गए तो उनके भक्तों का की भावना थी, सदगुरु भगवान की लीला स्थली है, उनका भी दर्शन कराओ। सदगुरु जी पहुंचे और जैसे ही पता चला मथुरा वृंदावन में सदगुरु कबीर साहब अपनी मंडली लेकर यमुना किनारे हरे भरे कदम के पेड़ों के नीचे उतरे और वहां पे जो कृष्ण भगवान ने बंसी बजाई थी, सदगुरु कबीर साहब ने बंसी बजाई तो सारी मथुरा वृंदावन दौड़ पड़ी। एक दिन सतगुरु बीन बजाई कालंदी के तीर, ऐसे बाणी में आता है। कल भी वो तो द्वापर में बंसी बजी थी ऐसी। अब बंसी बजाना तो सब सीख लेते हैं, लेकिन वो स्वर जो फूकना है भीतर से, वो जो धुन है जो भीतर से बिरही पैदा कर देती है, जो पागल बना देती है। वृंदावन मथुरा दौड़ पड़े, खींचे चले, पता चला वो काशी वाले सतगुरु कबीर साहब आए हैं। उसी समय एक बहुत बड़े कथावाचक थे संत हरिव्यास जी, वो मंदिर में कथा करते थे, हजारों लोगों की भीड़ इकट्ठी होती। लेकिन पता चला कि सिकंदर लोधी भी हिंदुस्तान के बादशाह जिनके चरणों में झुकते हैं और जिन्होंने बड़े बड़े चमत्कार दिखाए हैं, जिन्होंने सिकंदर लोधी के दरबार में एक मरी हुई गाय भी सदगुरु ने जिंदा कर दी थी। देखिए ऐसे ऐसे अत्याचार थे सिकंदर लोधी ने शेख तकी के कहने से कि Kabir की परीक्षा लो, ये सदगुरु है या नहीं है, ये तो कोई जादू लगता है। देखो एक गाय माता लाए और कर्द लाकर उसकी गर्दन काट दी और उसके नीचे बेचारी बछड़ा था। जब काट दी तो कबीर साहब कहने लगे, अरे पापियो ये पाप क्यों कर दिया, तो माँ है, सब दूध पीते हैं। कहने लगे फिर माँ मानते हो और तुम्हारे में ताकत है तो इसको फिर जिंदा कर दो। तो सतगुरु कबीर साहब पास गए और थपकी मारी गां के, और गां खड़ी हो गई, सिर जुड़ गया, सिर वह जीवित हो गई। और वहीं पर सतगुरु ने दूध निकाला उसका और उसका दूध पिया। तो पहला पर्चा ये था। Garibdas महाराज वाणी में लिखते हैं, गरीब चुटकी तारी थाप दे गौ जवाई बेग, Garibdas दूधन लगी दूध भरी है तेग, दमभरी हुई गाय जीवित होकर दूध थनों में भराया। और सतगुरु कहते हैं यो परचा प्रथम भया सा सिकंदर पास, Garibdas का जी मुल्ला हो गए बहुत उदास। मुंह बाए के बाए रह गए, सारे उदास खड़े हैं कि क्या करें, ये तो इतना बड़ा चमत्कार कर दिया, जिसकी गर्दन काट दी थी और बिना किसी दवाई बूटी ऑपरेशन के औजार के, अरे या खड़ी होगी गां और मारन लगी और सतगुरु ने चाटन लगी चरणा ने। तो सिकंदर भी हैरान हो गया। तो वो पर्चे सब जगह हिंदुस्तान में प्रसिद्ध थे। सतगुरु ने जब ऐसे ऐसे पर्चे दिखाए थे, बावन कसौटी ली थी, तो पूरी मथुरा वृंदावन दौड़ी। तो उस समय हरिव्यास जी की कथा में जो लाखों की भीड़ थी वो सतगुरु के पास satsang सुनने लगे और सतगुरु परम ज्ञान देते, लोग बैठे बैठे रोते, इतना सुंदर स्वरूप देख कर कि यही तो काशी के Kabir हैं जो आसमान से सीधे उतरे थे। हरिव्यास जी ने कहा भी क्या बात हो गई, कथा में तो दो चार आदमी रह गए और सब कहाँ गए। तो उनके सेवकों ने कहा gurudev काशी वाले Kabir आए हुए हैं, उनका ज्ञान सुनने जाते हैं। उनको भी थोड़ी ईर्ष्या जगी, कहने लगे भाई सगुण भक्ति करनी चाहिए, वो Kabir तो निर्गुण भक्ति का उपदेश करते हैं, उनका ज्ञान रूखा है, शास्त्र सम्मत नहीं है, वो लोगों को बहकाते हैं, मूर्ति पूजा छुड़वाते हैं, हमारा ज्ञान सही है तो उनकी बहकाई में नहीं आना। इस तरह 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 की बातें कहती। जब रात को हरिव्यास जी सोए, उनको रोजाना सोपन में ध्यान में भगवान का दर्शन होता था, कृष्ण भगवान का। उस दिन दर्शन नहीं हुआ तो सुबह उठे भी मेरे से क्या गलती होगी। तो भगवान ने चेता कि तूने एक संत की निंदा कर दी है और जो संत की निंदा कर दे उसको दर्शन मैं नहीं देता हूं, क्योंकि जो हरि और संत गुरु निंदक होता है, कहते हैं उसको सब देव शक्तियां भी छोड़कर चली जाती हैं। तो उन्होंने क्षमा मांगी भी मैं क्या करूं, गलती महसूस की। उधर कबीर साहब को पता चला कि हरिव्यास जी आपके बारे में उल्टा सीधा कह रहे हैं। तो सतगुरु ने पता क्या कहा, अरे हरिव्यास जी तो बहुत अच्छी कथा करते हैं, अच्छे संत हैं, कलयुग में तो हरि नाम कथा कीर्तन ही भवसागर की नाव है, कथा कीर्तन कल विषय भवसागर की नाव, कथा सुननी चाहिए भाई, जीव का उद्धार होगा। जब हरिव्यास जी को पता चला कि मैं निंदा कर रहा हूं और वो मेरी प्रशंसा कर रहे हैं, वो असली संत हैं, तो और भगवान का दर्शन होना बंद हो गया। सोचा इससे तो अच्छा मैं डूब के मर जाऊं, व्याकुल हो गया। यमुना में जाकर छलांग लगा दी। जब डूबने लगे ना, सतगुरु Bandichhod कबीर साहब ने प्रगट हो गए, यमुना में हाथ पकड़ लिया। हरिव्यास जी मरने से काम नहीं चलने का, संत तो तारने के लिए आते हैं।
तो हरिव्यास जी ने चरण पकड़े और फिर वहां सतगुरु कबीर साहब की स्तुति लिखी, बाणी, उन्होंने बाणी लिखी हरिव्यास जी की। मैंने कई ग्रंथों में उनकी बाणी पढ़ी है। तो कबीर साहब पर बाणी लिखी और लोगों को गा गा के सुनाया वृंदावन मथुरा में। कली में साचो संत कबीरा, कली में साचो संत कबीरा, जब से हरि चरणन रुचि उपजी, तब से बुणो न चीरा, कली में साचो संत कबीरा। दिनों ले न याचे काऊ, ऐसे मन के धीरा, योगी यति तपी सन्यासी, इनकी मिटी न पीरा, कली में साचो संत कबीरा। फिर यहाँ प्रमाणित करते हैं वो भी, पांच तत् से जन्म न पायो, पृथ्वी जल अग्नि वायु आकाश से Kabir का जन्म नहीं हुआ। पांच तत् से जन्म न पायो, कालन गर सो शरीरा, व्यास भगत को खेत झुलायो, आवागमन नहीं रा, कली में साचो संत कबीरा। हरिव्यास जी कहने लगे इस घोर कलयुग में अगर कोई सच्चा संत देखा तो वो सतगुरु कबीर साहब हैं, क्योंकि ये सतलोक से आए हैं, बहुत ऊंचा धाम है। लख लख योजन उड़त हैं सुरनर मुनिजन संत, ऊंचा धाम Kabir का कोई न पावे अंत। कहते हैं देवताओं में भी इतनी ताकत है कि लाख लाख योजन शरीर से उड़ उड़ के ऊपर चले जाते हैं, लेकिन सप्तपुरी सैलान बट, कहते हैं सातों पुरी और बैकुंठ तक यहाँ पर देवताओं की दौड़ है। ऊंचा धाम Kabir का, इन सबसे ऊपर धाम किसका है? सतगुरु Bandichhod कबीर साहब का है। और वो काल से परे है, माया से परे है, और वहां कोई नहीं जा सकता। जो सतगुरु का हंस है और सतगुरु की जिसमें ताकत हो वही जा सकता है। जब सतगुरु Bandichhod एक सौ बीस वर्ष तक अपनी यहाँ लीला करके और काशी से मगर जाने लगे, क्योंकि उस समय ये भ्रम था कि काशी में मरने से मुक्ति होती है और मगर में गधा बनता है, छोटी योनियों में जाता है, क्योंकि वहां त्रिशंकु का मलमूत्र पड़ता है, ऐसी धारणा थी। सतगुरु ने कहा भी कर्म से गति होती है, ऐसे जगह का फर्क नहीं होता, हम तो वहीं शरीर त्याग करेंगे। तो देखो उस समय बिजली खा पठा वीर सिंह बघेला सारी सेना षडदर्शन भेष वहां पहुंच गए। कबीर साहब जाएंगे कैसे, क्यों आए तो थे पुष्प पर और जाएंगे कैसे, ये अचंभा देखना था। सतगुरु Bandichhod ने एक झोपड़ी तैयार करवाई थी और उसमें चले गए। कहने भी फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, मढ़ी बनाए या संस्कार जलाने का करें या नीचे धरती में गाड़े। सतगुरु ने एक एक चादर ली थी पुष्प कि जो मिले वो आधा आधा बांट लेना।
काशी तजकर मघर चाले, किया Kabir पयाना, और चद्दर फूल बिछे छाड़े, शब्दे शब्द समाना। क्यों? हाड़ मास का शरीर तो था नहीं, तो हाड़ मास रहेंगे कहां से? तो हाड़ मास मिले नहीं थे। सदगुरु तो नूर में नूर मिल गए। जब सदगुरु काशी से शरीर अंतर ध्यान होकर सतलोक में जा रहे थे, उसी समय रास्ते में माया आ गई। माया का मतलब आद शक्ति, ओंकार शक्ति, उसको महालक्ष्मी को, महादुर्गा को। उसने सोचा कि मेरे जाल से तो बच के कोई नहीं जाता, Kabir जा रहे हैं। तो वहां लीला करके जाने लगे, इतना सुंदर श्रृंगार करके आकाश से उतरी, रास्ते में रोक लिया। वहां का वर्णन कर रहे हैं जो माया और Kabir साहब का संवाद है Garibdas जी महाराज वाणी में। देखा मगर जहूरा ओ, काशी में कीर्ति कर चाले, मिले नूर में नूरा ओ। कहते हैं ऐसा चमत्कार देखा, मगर में फूल और चद्दर छोड़ गए और ऐसी कीर्ति करके चले, यश रह गया सदगुरु का, और मिले नूर में नूरा हो। सब हाथ मलते रह गए, नमस्कार करते, सदगुरु आप तो टोए बिना पाओ कहाँ चले गए, देह होती तो यहाँ संस्कार करते, गाड़ते, कुछ करते। लेकिन माया आद अरस्ते हैं उतरी, बड़ी अप्सरा हुरा हो, हम तो बरे Kabir पुरुष को, तू है दुल्ला पूरा हो। आकाश से उतरी अप्सरा बनकर बड़ी सुंदर, कर Kabir साहब को कहने लगी मैं तो आपसे वर्ण करना चाहती हूँ, क्यों तू ही एक दुल्ला है, बाकी तो कोई है नहीं, सब स्त्रियां हैं, और मैं मेरे को अपने चरणों में ले लो। तो माया, सदगुरु कहते हैं माया कहे Kabir पुरुष से, देखो बदन जहूरा हो, अर्श विमान स्वर्ग में मंदिर, भोगे हमको सूरा हो। माया कहने लगी स्वर्ग में बड़े सुंदर मंदिर हैं, आलीशान, और धरती पर पैर नहीं टेकना, और अर्श में विमान, आकाश में विमान उठते उड़ते हैं, उनमें बैठ के घूमेंगे, बड़े बड़े सुरवीर तड़पते हैं मेरे लिए। माया और Kabir साहब मुस्कुरा रहे हैं माया के बात सुनकर। फिर Kabir साहब कहते हैं, कहें Kabir सुनो री माया, कुटिल नजर तुम घुराओ, जिन भोगी सोई कल रोगी, हो गए दूरम दूराओ। कहने लगे मुझे पता जिस जिसने भी तू भोगी ना तेरे जाल में आए वो धूल में मिल गए, तेरी ये नजर है ना कुटिल, वो मेरे पर नहीं चलेगी, क्यों मेरी नजर तो सतपुरुष परमात्मा में है, मेरे पर इशारा नहीं चलेगा। माया कहे कबूर Kabir पुरुष से, जग से मैं हूँ जग से दूरा हो, मैं तुम्हारी पटरानी दासी, राखो पलक हजूरा हो। कहते हैं मुझे अपनी पटरानी बना लो और कति पलकों पर रखूंगी।
तो सतगुरु ने देखा हाँ जाल फैलाने आई है। कहने लगे तू मेरे को नहीं, मेरे जो हंस आत्माएं होंगी उन पर भी तेरा बस नहीं चलेगा, उन्हें न छेड़िए, जाने देना, सीधा दगड़ा है। सतगुरु ने वहां काल को भी कहा, माया को भी कहा। कहें Kabir सुनो री माया, तुम तो लड्डू बुरा हो, जो तुम खावे सो बह जावे, तास अकल के कूरा हो। कहते तू तो बूर का लड्डू है, जो ये दरवाजे बनाते हैं ना, घिसा करे इसने दरवाजे ने, उसमें बूर निकला करे, उसका लड्डू बोच दोगे पीला पीला अच्छा लगेगा, तुम सोचो खा लो, और खा लिया तो बूर की तरह अटकेगा, ना काट सकते ना भीतर ले जा सकते, यूं गले न पकड़ा करे, आदमी पछतावेगा। तो कहते हैं ये बूर का बूरा नहीं है जो मीठा तुम चावल के साथ खाते हो, बूर का लड्डू जो लकड़ी का बुरादा होता है, कहने लगे उस बुरादे का लड्डू है, तू जो खावे वो भी पछतावे, जो ना खावे वो भी पछतावे। तो कहने लगे सेत गुमट जा सेत सतर है, बाजे अनहद तूरा हो, दास गरीब कहे सुन माया, हमसे रहिए दूरा हो। कहते हैं जहाँ श्वेत गुमट श्वेत सतलोक है, वहां सब कुछ नूर का है, माया काल नहीं जा सकते, वो अजर अमर सनातन धरती है, हम तो वहां रहने वाले, मेरे से तो दूर रहियो। और माया नमस्कार करके रास्ता छोड़ दिया और सतगुरु अपने धाम में चले गए, सतलोक में नूर में नूर मिल गए। तो इसलिए चेता कर गए सतगुरु Bandichhod, किस माया के लोक में आए हुए हो, जो हमारी चरण, चरण छाया में रहेगा वो बच जाएगा, नहीं तो रमैया की दुल्हन लूटो बाजारे। जो रमैया परमात्मा ना, इसकी दुल्हन ने, किसने, माया ने, ये सारा बाजार, सारे ब्रह्मांड अंड सब इसने लूट लिए हैं। सुरपुर लूटा, नागपुर लूटा, तीन लोक में मची हाहाकार, ब्रह्मा लूटे महादेव लूटे, नारद मुनि के पड़ी पछाड़। कहते ब्रह्मा विष्णु शिव और नारद भी बेचारा ब्रह्मचारी था, भक्ति करके आया और माया देखने लगा भगवान की। बेहतर बच्चे हो गए, घरवाली बाढ़ आई, सारे बह गए, खड़ा खड़ा रोए। फिर भगवान ने लीला समेटी, फिर प्रणाम किया, प्रभु आपकी माया से तो कोई बिरला बच सकता है। और देखिए भाई जिगर चाहिए। अगली बाणी जो कबीर साहब ने कही है, श्रृंगी ऋषि की मिंगी कर डारी। मैं नहीं कह रही भाई, हम तो डरते हैं, बहुत तगड़ा खेल है परमात्मा का, ये सतगुरु कह रहे हैं और कहने वाले को जिगर चाहिए। श्रृंगी ऋषि की मिंगी कर डारी, पारासर के उदर विदार, कनफू का चिदकारी लुटे, शब्द डोर गए उतरे पार। जिसने सतगुरु का शब्द पकड़ लिया वो उस डोरी को पकड़ के पार हो गए ना। तो कहते हैं श्रृंगी ऋषि की मिंगी कर डारी, पारा ऋषि उसमें गंगा में पकड़ लिए।
और कितने सारे गुरु थे वो लूट लिए। हम तो बच गए साहेब दया से। कैसे बचेंगे बताओ? हम तो बच गए साहेब दया से, सब देखो डोर गए उतरे पार। अरे कहत Kabir सुनो भाई साधो, इस ठगनी से रहो होशियार। कहते इस ठगनी से होशियार रहना भाई, जाते जाते यही उपदेश करके जा रहे हैं। कितने कितने करोड़ों भक्तों को पार करके गए। Garibdas जी महाराज कहते हैं, गरीब नौ लख नानक नाद में, दस लख गोरख पास, अनंत संत पद में मिले, कोट तरे रैदास। कहते हैं नौ लख नानक नाद में नानक साहब जैसे सतगुरु नौ लाख पार किए कबीर साहब ने, दस लाख गोरख जैसे और कोट तरे रैदास करोड़ों जैसे रविदास जैसे उच्च कोटि के संत Bandichhod पार ले गए, सतलोक में ले गए सारे उठा के। तो भाई बार बार संत आते हैं और यहाँ से उठाने के लिए आते हैं, यहाँ घर मत बनाओ। क्यों? रहना नहीं देश बिराना है। थोड़ा गुनगुना लिया करो और याद रखा करो, यहाँ नहीं रहना, बिराने देश में आए हुए हैं, उस देश से तो सतगुरु ही आते हैं। रहना नहीं देश बिराना है, यह संसार क्या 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 कहते हैं, फूस का पूड़ा पवन लगे जल जाना है, रहना नहीं देश बिराना है। याद है या भूल गए हैं? ना, अभी तो यहीं रहना है, इसी को घर बनाना है, फंस जाओगे। सदगुरु तारने आ रहे हैं, इसलिए Bandichhod कबीर साहब महाराज हमें इस संसार से निकालने के लिए आए और ऐसा जलवा दिखा कर गए। धन Kabir कुछ जलवा दिखाना हो तो ऐसा हो, और बिना माँ बाप के दुनिया में आना हो तो ऐसा हो। उतर कर आसमान से नूर का गोला, कमल दल पर वो आकर बन गया बालक, और बहाना हो तो ऐसा हो। कहते हैं सदगुरु छुड़ाकर ढोंग दुनिया के, वो राम का उपदेश देते थे, सारे मैदान पर डंका बजाना हो तो ऐसा हो। फिर सदगुरु कहते हैं सुना के ज्ञान निर्वाणी किया दो दीन को चेला, अगर संसार में सतगुरु कहाना हो तो Kabir जैसा हो। छोड़ के फूल और चद्दर चले साहेब निज घर को, परम अवतार इस जग में कहाना हो तो ऐसा हो। सतगुरु बस यही निशानी छोड़कर गए थे, क्या? फूल और चद्दर और अपने उपदेश। हर उपदेश में कहत Kabir सुनो भाई साधो, यानी हे साधको, हे भक्तो, मेरा ज्ञान सुन लो, सुनोगे तो पार हो जाओगे। ये ललकार कर गए, ये उद्घोष करके गए ये सतगुरु Bandichhod. तो उनकी वाणी श्रवण करो, पढ़ो, satsang सुनो, संतों की शरण में जाकर सेवा करो, क्योंकि सतगुरु स्वयं Bandichhod कबीर साहब महाराज ने उतर के अपने गुरु चरणों की सेवा की, ताना बुनकर सेवा की, संतों के भंडारे किए, कोई मान बढ़ाई नहीं। और देखो कितने हंसों को पार किया।
ऐसी कौन सपेलन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेलन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेलन आई रे, इसने रंग भरी बीन
बजाई रे।
पंडित काजी हुए दीवाने, पंडित काजी हुए दीवाने, सुन सुन बीन हुए मस्ताने, सुन सुन बीन हुए मस्ताने। ऐसी जड़ी लगाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरण आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरण आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। बार में बार सपेलन आवे, बार में बार सपेलन
आवे,
गुरु बिना भेद लखा नहीं जावे, गुरु बिना भेद लखा
नहीं जावे।
मेरे गुरु ने सैन लखाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। मेरे गुरु ने सैन लखाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरण आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। बंद कराए नौ दरवाजे, बंद कराए नौ दरवाजे, बाजन लागे अनहद बाजे, बाजन लागे अनहद बाजे। सतगुर ने जोत जगाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे।
सतगुरु ने जोत जगाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरण रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। इस ठगनी ने एक शहर बसाया, इस ठगनी ने एक शहर बसाया। पकड़ नाग पिटारे लाया, पकड़ के नाग पिटारे लाया। मेरे गुरु ने जड़ी सुंगाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। मेरे गुरु ने जड़ी सुंगाई रे, इसने रंग भरी
बीन बजाई
रे। ऐसी कौन सपेरन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। कत Kabir सुनो भाई साधो, कत Kabir सुनो भाई साधो। ऐसा जुल्म ले रही जादू, वैसा जुल्म ले रही जादू। कर लो न सफल कमाई रे, इसने रंग भरी
बीन बजाई रे।
कर लो न सफल कमाई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। ऐसी कौन सपेरन आई रे, इसने रंग भरी बीन बजाई रे। बोलिए सतगुरुदेव भगवान, gurudev भगवान की जय। सत साहिब।